मुझे ना टीसीएस से एक लड़की का मैसेज आता है कि भैया मैं टीसीएस में हूँ और मैं support project में काम करता हूँ। पहले मैं उससे पहले bench पे था और उसके बाद मुझे support project में डाल दिया। मैंने सोचा कि यार मुझे अच्छा खासा सीखने को मिलेगा वहां से, बट यहाँ पे कुछ सीखने को मिल नहीं रहा है। एक साल हो गया और ऑलमोस्ट नाइन मंथ से मैं bench पे था, तो मुझे ऑलमोस्ट टू ईयर कंप्लीट होने जा रहे हैं। अब मैं क्या करूँ, मुझे कंपनी चेंज करनी है, उस डोमेन में कोई वैकेंसीज है नहीं, तो मुझे कंपनी चेंज कैसे करूँ मैं? ऐसे क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं मेरे पास। बहुत सारे लोगों को ये भी आते हैं कि भैया मैं ना bench पे हूँ दो साल से, मुझे कोई प्रोजेक्ट में असाइन नहीं हुआ, मुझे कंपनी चेंज करनी है, पैसा कैसे बढ़ाऊं मैं, आप सैलरी कैसे मिलेगी मुझे, सैलरी तो मिलेगी, पैसा कैसे इंक्रीज होगा। सेम क्वेश्चन अदर का भी रहता है, कोई कंपनी कोई support project में काम कर रहा है, उन्हें डेवलपमेंट में जाना है। मतलब एक सिनेरियो ऐसा बनता है कि आपको ना कंपनी चेंज करनी है। कंपनी चेंज इसलिए करनी है क्योंकि आपको पैसा बढ़ाना है। आपको अगर पैसा बढ़ेगा मतलब आपको इंटरव्यू क्लियर करना पड़ेगा, तब आपका पैसा बढ़ेगा, क्योंकि दूसरी कंपनी में जाओगे आपको आना भी चाहिए, आपका इंटरव्यू क्लियर भी होना चाहिए, उसके बेसिस पर आपका पैसा बढ़ेगा। आपका इंटरव्यू क्लियर नहीं हो रहे, आपको टैग चेंज करना है अपना, जैसे आप किसी अलग डोमेन में काम कर रहे हो और दूसरे डोमेन में जाना है, आप bench पे हो दो साल से, आपको सीखने को नहीं मिल रहा, तो कंपनी कैसे चेंज करोगे? यार बहुत सारी चीज होती हैं जो मैं नहीं बता सकता, कंपनीज की पॉलिसीज में होता है कि ये तुम नहीं डिस्कस कर सकते, बट मैं आपको एक चीज बताता हूँ। आप कंपनी चेंज करना चाह रहे हो, राइट? आप दो साल से bench पे हो, इसका किसको पता है? कंपनी को पता है, राइट? वो भी आपकी कंपनी को पता है और आपको पता है, और किसी को तो नहीं पता। तो आप समझदार हो कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। आपको पता है कि आपने दो साल क्या किया है, मुझे नहीं पता भाई कि आपने काम किया भी है या नहीं भी किया है, किया भी है तो किस टेक्नोलॉजी में आपने काम किया है। कहीं ऐसा तो नहीं आपने ऐसे भी डेवलपर हो, आपने ऐसे भी डेवलपर का रिज्यूमे दिखाया, और मैं तो मान लूंगा क्योंकि भाई मुझे नहीं पता, आपका experience बोल रहा है कि दो साल experience है, बट मुझे ये नहीं पता कि आपने दो साल काम किया एसएपी में या नहीं। अगर आपने इंटरव्यू निकाल लिया तो भाई मैं तो पहचान ही नहीं पाऊंगा ना कि आपने एसएपी डेवलपर का काम किया है या नहीं किया। अब आप समझ गए होंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, राइट? सेम बहुत सारे लोगों के साथ दिक्कत होती है जो support project में एंड डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट में जाना चाहते हैं या फिर अदर टेक्नोलॉजी में जाना चाहते हैं। यार आपको पता है ना आपने support project में काम किया है, मुझे नहीं पता। अगर मैं आपका इंटरव्यू ले रहा हूं ना, मुझे नहीं पता, आप जो बताओगे मैं तो वही मान लूंगा। एंड आप अगर इंटरव्यू क्लियर कर लोगे, आपको अगर नॉलेज होगी, अगर आपने इंटरव्यू क्लियर कर लिया तो मुझे क्या पता चल रहा है कि आपने support project में काम किया है या डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट में काम किया है। एक आप हो जो डायरेक्शन ले सकते हो अपनी, आप डिसाइड कर सकते हो मुझे कहाँ जाना है, क्योंकि सामने वाले को कुछ नहीं पता आपके बारे में। बस आपका एक experience लेटर आएगा जिसे हम रिलीविंग लेटर बोलते हैं, जिसमें बस ये लिखा रहेगा कि आपने दो साल इस कंपनी के साथ काम किया है।
एक्स वाई जेड कोई भी कंपनी हो सकती है, TCS, Wipro, whatever, like इतनी सारी कंपनी में एक दो के नाम क्यों लूं, कोई भी कंपनी हो सकती है। आपको पता है कि आपने दो साल क्या किया है, मुझे नहीं पता, तो आप समझ गए होंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूं। आप कंपनी चेंज कर सकते हो अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, अगर आपको जिस टेक में आप कंपनी चेंज करना चाहते हो उस टेक की अच्छी नॉलेज है कि आप मुझे थोड़ा बेवकूफ बना के इंटरव्यू क्लियर कर सकते हो। अगर आप ऐसा कर सकते हो तो भाई आराम से आप कंपनी चेंज कर सकते हो। आपका जो पैकेज होगा, आप, मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट बोल रहा हूँ, आपका पैकेज काफी अच्छा हो जाएगा, आपको हंड्रेड परसेंट तो हाइक मिल ही जाएगा। आप किसी भी डोमेन में जा रहे हो इतना तो मिल जाएगा। उससे ऊपर जाते हो फिर आपको थोड़ा सा डिफिकल्टीज लेनी पड़ेंगी, आपका डोमेन डिपेंड करेगा आपकी डोमेन में मार्केट में डिमांड क्या है। अगर मार्केट में डिमांड अच्छी है तो आपको पैकेज भी काफी अच्छा मिलेगा, अगर डिमांड इतनी अच्छी नहीं है तो आपको इतना अच्छा पैकेज नहीं मिलेगा, बट हाँ मिल जाएगा आपको हंड्रेड परसेंट तो मिल जाएगा। मैं हंड्रेड परसेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आपका चार या पांच लाख का पैकेज है तो आपको टेन लाख का पैकेज आराम से मिल जाएगा, राइट। तो अगर आपको इस टाइप की और भी वीडियो चाहिए होती है तो मेरे इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हो। एंड गाइस जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ना, वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, एंड चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। पता नहीं आपको उससे वैल्यू मिलती होगी या नहीं, बट मुझे उससे बहुत अच्छा लगता है। बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।